पुंछ रजौरी के डीकेजी में हमारे जवानों पर हमला हुआ है, कायराना हरकत हुई है आतंकियों द्वारा। हमारे साथ बात करने के रविंद्र रैना जी, जम्मू कश्मीर भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष। सर, इस हमले को आप किस रूप में लेते हैं? कि आपको लगता है कि अभी भी आतंकी अपनी कायराना हरकत से बाज नहीं आ रहे हैं?
कायर पाकिस्तानी आतंकवादियों ने दुस्साहस किया है, पीठ के पीछे छिपकर वार किया है। पुंछ रजौरी के पर्वतीय क्षेत्र डीकेजी देहरा की गली के घने जंगलों से जब सेना के वाहन गुजर रहे थे, छिपकर आतंकवादियों ने सेना के काफिले की दो गाड़ियों को निशाना बनाया, जिसमें सेना के कुछ जवान वीर गति को प्राप्त हो गए। पूरा देश अपने जांबाज वीरों को नमन करता है। कुछ जवान हमारे घायल हैं। ये वो घना पर्वतीय क्षेत्र है जो कि एक तरफ बर्फीले पर्वतों से घिरा है और दूसरी तरफ घने जंगल इस क्षेत्र में हैं। इन घने जंगलों की आड़ में ये कायराना हरकत पाकिस्तानी आतंकवादियों ने की है। पाकिस्तानी आतंकवादियों को पुंछ के इस आतंकी हमले की भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। सूद समेत पुंछ के आतंकी हमले का हिसाब बराबर किया जाएगा, सूद समेत।
रैना जी, आपको लगता है कि एक बार फिर से दहशत फैलाने की कोशिश है घाटी में, जम्मू कश्मीर इलाके में?
लगातार भारतीय सेना, जम्मू कश्मीर पुलिस और हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान जम्मू कश्मीर में आतंकियों का सफाया कर रहे हैं। लगातार ताबड़तोड़ कार्रवाई आतंकवादियों पर और उनके हमदर्दों पर हो रही है और लगातार जम्मू कश्मीर अमन, शांति और खुशहाली की ओर बढ़ रहा है। ये जो अमन के दुश्मन है, जो कश्मीरियों के दुश्मन है, जो इंसानियत मानवता के दुश्मन हैं, वो ये खूनी खेल खेलने की साजिश कर रहे हैं। उनकी इन साजिशों को भी निपटा जाएगा सख्ती से। जम्मू कश्मीर को आतंक मुक्त बनाना हमारी सरकार का मिशन है। आज जम्मू कश्मीर खुशहाली की ओर बढ़ रहा है। आज जम्मू कश्मीर के हर कोने में जबरदस्त डेवलपमेंट हो रही है।
दो करोड़ से ऊपर टूरिस्ट एक वर्ष कश्मीर में आया। जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन वहां हुआ, लेजेंड्स क्रिकेट टूर्नामेंट जिसमें इंटरनेशनल क्रिकेटर्स वहां आए। इतने बड़े समारोह जब वहां हो रहे हैं, पाकिस्तान और उनके जो समर्थक आतंकी हैं उनको इससे खलबली मचती है, क्योंकि वो कश्मीरियों के और अमन के दुश्मन हैं। हर साजिश को विफल किया जाएगा और सूद समेत पुंछ के आतंकी हमले का हिसाब बराबर किया जाएगा।
एक अंतिम सवाल रैना जी, कि आपको लगता है कि पहले टारगेट किलिंग और अब इस तरह छिप कर हमले जो हो रहे हैं, इसके पीछे फिर से एक बार जो शांति व्यवस्था बनी है जम्मू कश्मीर इलाके में, तो बॉर्डर पार से एक बार फिर से इन्फिल्ट्रेशन शुरू हुआ है क्या, ऐसा आपको लगता है?
लगातार पाकिस्तान की तरफ से कोशिश हो रही है कि कभी ड्रोन से हथियार गिराए जाएं, कभी घुसपैठ करा के आतंकियों को भारतीय सीमा में भेजकर बेगुनाह लोगों का कत्ल हो, ऐसी कोशिश और साजिश पाकिस्तान करता है। लेकिन हर साजिश को हमने पहले भी विफल किया है। हमारी सेना, हमारी पुलिस, हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस ने पहले भी दुश्मन की हर साजिश को विफल किया है, आगे भी हर साजिश को विफल करेंगे।
आपसे बात करने के रविंद्र रैना जी थे, जम्मू कश्मीर भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हैं। साफ तौर पर कहना है कि इन सब घटनाओं का बदला सूद समेत लिया जाएगा। कैमरामैन मनीष के साथ नीरज पांडे, ABP News, दिल्ली।